प्रिय विद्यार्थियों, पिछले लेक्चर में हमने ऊजेनेसिस के अंतर्गत मैचुरेशन फेज तक के बारे में पढ़ा। अब उससे आगे बढ़ते हैं। मैचुरेशन फेज के अंतिम चरण में कोशिका के अंदर विभेदन की प्रक्रिया भी शुरू हो जाती है। प्रारंभ में तो ये अंडकोशिका अविभेदित प्रकार की होती है, बाद में परिपक्वन प्रावस्था के प्रारंभ में ही अर्धसूत्री विभाजन से पहले Oocyte में कोशिका द्रव्य का विभेदन और एक निश्चित प्रकार का संगठन इस कोशिका में स्थापित होता है। इसको कहते हैं डिफरेंशिएशन इन Oocyte, अंड कोशिका में विभेदन। अब ये जो विभेदन की क्रिया होती है ये तीन प्रकार से होती है, यानी तीन प्रकार की गतिविधियां विभेदन के अंतर्गत हम देख सकते हैं। जिसमें पहली है, मैं अभी आपको आपकी ये जो एक स्लाइड आपको दिखा रहा हूँ, ये है स्ट्रक्चर ऑफ ओवम, अंडाणु की संरचना। अब इस अंडाणु की संरचना में आप देख रहे हैं, मूल रूप से जो मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था कि एक तो केंद्रक और केंद्रक के अंदर उपकेंद्रक न्यूक्लियस, और इसके कोशिका के चारों तरफ फॉलिकल सेल्स होती हैं जो कि इसके पोषण का काम करती हैं। इस कोशिका को चारों तरफ से प्लाज्मा मेम्ब्रेन द्वारा ये आबद्ध रहती है और उसके बाहर फिर कुछ आवरण नए इसके उत्पन्न होना शुरू होते हैं जिनके बारे में हम आगे बढ़ेंगे। और मध्य में बड़ी मात्रा में इसमें योक या साइटोप्लाज्म भी कह सकते हैं, वो इसमें उपस्थित रहता है। तो Differentiation की जो क्रिया शुरू होती है उसमें सबसे पहले अंडे की ध्रुवता और एक उसका ध्रुवीय अक्ष की स्थापना होती है, यानी उसकी एग की polarity, polarity of egg and establishment of polar axis. अंडे की ध्रुवता यानी उसके ध्रुव निर्धारित होते हैं और उन ध्रुवों के बीच में एक अक्ष की भी, अक्ष का भी निर्धारण होता है। और ये ध्रुवता जो है ये विभेदन से पूर्व ही प्रारंभ हो जाती है। लगभग सभी अंडों में दो ध्रुव पाए जाते हैं, शायद पहले भी आपने पढ़ा होगा। उसको एक ध्रुव को कहते हैं अपन प्राणी ध्रुव या एनिमल पोल, और दूसरा ध्रुव कहलाता है वेजिटल पोल। इसको अल्पक्रिय या अक्रिय या वानस्पतिक ध्रुव के नाम से भी जानते हैं, इंग्लिश में कहते हैं वेजिटल पोल। तो दो प्रकार के ध्रुव हो गए, एनिमल पोल और वेजिटल पोल। और इन दोनों जो पोल यानी दोनों ध्रुव की स्थापना जब हो जाती है तो उनके मध्य एक काल्पनिक ध्रुवीय अक्ष वो भी एक निर्धारित हो जाता है। ये काल्पनिक होता है, ऐसा कोई अक्ष जैसी कोई रेखा जैसी चीज़ नहीं होती है, लेकिन दोनों ध्रुव के ध्रुव के मध्य में एक काल्पनिक ध्रुवीय अक्ष जिसको पोलर एक्सिस बोलते हैं वो भी निर्धारित हो जाता है। अंडाणु कोशिका में पाए जाने वाले विभिन्न पदार्थ जैसे योग होता है, आरएनए होता है, पिगमेंट सेल्स होती हैं, ये सभी ध्रुवता का निर्धारण करते हैं। अब योग है, योग की मात्रा किस तरफ अधिक है, किस तरफ कम है, और ऐसे ही पिगमेंट सेल्स जो हैं वो किस क्षेत्र में अधिक हैं, ठीक है। आरएनए का एक्यूमुलेशन के अंडे के अंदर किस स्थान पर अधिक है या वो स्कैटर्ड फॉर्म में है, ऐसी सारी चीज़ें मिलकर इसकी ध्रुवता का निर्धारण करते हैं। प्राणी ध्रुव जो होता है, एनिमल पोल जो होता है, उस पर पीतक रहित कोशिका द्रव्य एवं केंद्रक का मूल रूप से ये उपस्थित होते हैं। एनिमल पोल की तरफ, एनिमल पोल की तरफ जो योकलेस साइटोप्लाज्म होता है, योकलेस जिसमें योग की मात्रा कम होती है, पीतक जिसमें कम होता है, पीतक आ, उसको कहते हैं एनिमल पोल, केंद्रक भी उधर ही स्थित होता है। उसके विपरीत जो अल्पक्रिय ध्रुव है, जिसको आप अक्रिय ध्रुव भी कहते हैं या वानस्पतिक ध्रुव भी कहते हैं, वो अल्पक्रिय ध्रुव पर पीतक अधिक मात्रा में पाया जाता है। यानी वेजिटल पोल पर योग की मात्रा अधिक होगी, तो एनिमल पोल पर योग की मात्रा कम होगी। दूसरी जो इसमें घटना घटित होती है Differentiation के अंतर्गत, वो होती है सिमेट्री के संबंध में, अंडे की सममिति। तो ध्रुवीय अक्ष की स्थापना के साथ ही अंडे में पृष्ठ एवं अधर तल का निर्धारण भी हो जाता है। यानी डोर्सल साइड कौन सी है और वेंट्रल साइड कौन कौन सी है, ये भी उसमें तय हो जाता है। जिससे अंडे में अधिकांशतः, वैसे जितने लगभग सभी अंडे में अधिकांशतः द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है, बायलेटरल सिमेट्री पाई जाती है। और बायलेटरल सिमेट्री में आप जानती हैं कि जो अक्ष जो एक निर्धारित हुआ उसके दोनों तरफ के पार्श्व भाग की संरचना लगभग लगभग एक जैसी होती है, उसके दोनों तरफ के दोनों तरफ के पार्श्व भाग की। तो जो दोनों तरफ के पार्श्व भाग हो गए, स्वाभाविक रूप से जो एनिमल पोल की साइड फिर निर्धारित होगी तो वो वेंट्रल साइड हो जाएगी, उसके अपोजिट फिर वो डोर्सल साइड कहलाएगी। तीसरा जो विशेष जो एक घटनाक्रम होता है उसमें कॉर्टिकल Differentiation कहलाता है, वो कॉर्टिकल विभेदन। इसमें जो अंडकोशिका का कोशिका द्रव्य जो होता है वो प्रारंभ में तो होमोजीनियस होता है, समांगी होता है, एक जैसा ही होता है वो, उसमें पूरी कोशिका में एक समान मात्रा में एक जैसा दिखाई देने वाला ही कोशिका द्रव्य पाया जाता है, जो बाद में उसमें दो भागों में जो विभक्त हो जाता है। तो पहला भाग तो उसको कहलाता है कॉर्टेक्स।
वलकुट भी कह सकते हैं हिंदी में। ये क्या है? ये कोशिका द्रव्य प्लाज्मा झिल्ली के जो नीचे और कोशिका की परिधि पर स्थित होता है। जैसे आप ये डायग्राम देख रहे हो, इसमें आप कोशिका की जो एक ये जो बैंगनी कलर कह लो या ये जो गुलाबी रंग है, इस गुलाबी रंग की ये क्या है, एक परिधि है कोशिका की, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। उसके नीचे आपको ग्रेन्युलर साइटोप्लाज्म दिखाई दे रहा होगा। ये जैसे छोटे छोटे ग्रेन्यूल्स दिखाई दे रहे होंगे, ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स कहलाते हैं, है ना। तो ये भी एक प्रकार का कोशिका द्रव्य है जो कि ग्रेनुलर फॉर्म ग्रेनुलर फॉर्म में होता है, है ना, कणिकीय स्वरूप में होता है और प्लाज्मा झिल्ली के नीचे स्थित हो जाता है। इसके अलावा इसके अलावा जो कोशिका द्रव्य कोशिका के अंडकोशिका के मध्य में पाया जाता है वो एंडोप्लाज्म कहलाता है। इस भाग में पीतक भी होता है, योग भी होता है और बहुत सारे सेल ऑर्गेनेल्स भी होते हैं, कोशिकांग जिन्हें आप कहते हैं, केंद्रक आदि भी इसी के अंदर स्थित होते हैं। तो मध्य यानी परिधीय हिस्से को छोड़कर जो मध्य वाला हिस्सा है उस हिस्से में एंडोप्लाज्म पाया जाता है और परिधीय हिस्से पर हिस्से में पाए जाने वाला जो कोशिका द्रव्य होता है वो कॉर्टेक्स कहलाता है, वलकुट कहलाता है। तो ये Differentiation इन Oocyte हुआ एक प्रकार से। इसमें जो घटनाएं होती हैं वो मैंने आपको बताई। अब आते हैं टाइप्स ऑफ एग्स पे, यानी जो विभिन्न जो जंतु समूहों के अंडे हैं वो अपनी संरचना और आकार में भिन्न होते हैं, तो उनके आधार पर उनके प्रकार निश्चित किए गए हैं। अब जो ऐसे अंडे होते हैं उनमें पीतक की मात्रा और उसके वितरण के आधार पर इनका टाइप निर्धारित होता है, इनका प्रकार निर्धारित होता है। और सामान्य तौर पर अंडों का जो वर्गीकरण किया जाता है वो उसके और भी एक दो आ, आ, वो हैं आधार हैं जिनके बारे में अब आपको आगे बढ़ाएंगे। नंबर एक तो मानिए पीतक की मात्रा के आधार पर प्रकार निर्धारित होता है, ठीक है। दूसरा होता है पीतक के वितरण के आधार पर, किस प्रकार से पीतक का वितरण इसमें हो रखा है। तीसरा होता है कि अंडे के ऊपर अगर किसी प्रकार का कवच पाया जाता है, ठीक है, तो वो कवच किस प्रकार का है उसके आधार पर भी अंडे का प्रकार निर्धारित होता है। और फिर किस प्रकार से उसका परिवर्धन हुआ है, उसका विकास किस प्रकार से हुआ है, डेवलपमेंट किस किस, किस प्रकार से हुआ है, उसके आधार पर। ऐसे कुल मिला के चार प्रकार हैं। कौन कौन से? On the basis of amount of yolk, पीतक की मात्रा के आधार पर। Number two, on the basis of distribution of yolk, यानी जो पीतक है उसके वितरण के आधार पर। और number three, on the basis of shell, उसके कवच के आधार पर। और नंबर चार, on the basis of development. जैसे ये मैं आपको एक डायग्राम दिखा रहा हूँ, ये आपको चार प्रकार के अंडे दिखाई दे रहे हैं। ये जो चार प्रकार के अंडे हैं, इनमें एक मनुष्य का अंडा है, ए नंबर एक, ए पे जो है वो मनुष्य का अंडा है, बी पर मेढक का एग है, फ्रॉक का एग है, सी पर ये मुर्गी का एग है और डी पर ये इंसेक्ट का एग है। ठीक है, ये चार प्रकार के अंडे के डायग्राम अभी आप इस स्लाइड में देख रहे हैं। अब जैसे सबसे पहले लेते हैं on the basis of yolk. Yolk की मात्रा के आधार पर अंडे जो हैं वो तीन प्रकार के बताए गए। तीन प्रकार के कौन कौन से? नंबर एक सूक्ष्म पीतकी, जिनको इंग्लिश में बोलते हैं माइक्रोलेसिथल। नंबर दो मध्य पीतकी, जिसको बोलते हैं मीजोलेसिथल। और नंबर तीन अतिपीतकी, जिसको बोलते हैं मैक्रोलेसिथल और मेगालेसिथल भी बोल सकते हैं और पॉलीलेसिथल भी बोल सकते हैं। यानी हिंदी में बोलेंगे अतिपीतकी, यानी पीतक की मात्रा के आधार पर हम अंडों का विभाजन प्रकार निर्धारित कर सकते हैं। जैसे सबसे पहला है सूक्ष्म पीतकी। इस प्रकार के जो अंडे होते हैं उसमें पीतक जो है बहुत सूक्ष्म मात्रा में पाया जाता है। इनको सूक्ष्म पीतक, माइक्रोलेसिथल लेसिथल के साथ साथ ओलिगोलेसिथल भी कह सकते हैं, यानी ओलिगोलेसिथल यानी अल्प पीतकी ये भी कह सकते हैं। ए, और भी कई वैज्ञानिकों ने तो अपीतकी नाम भी दिया, जिसमें पीतक पाया ही नहीं जाता है, लेकिन ये व्यवहारिक दृष्टि से उचित नहीं है क्योंकि आ, कुछ कम मात्रा में ही सही पीतक तो अवश्य पाया जाता है। ठीक है, तो ऐसे अंडे जिनमें पीतक बिल्कुल कम मात्रा में, सूक्ष्म मात्रा में, ना के बराबर मात्रा में पाया जाता है, ऐसे अंडे कहलाते हैं माइक्रोलेसिथल या सूक्ष्म पीतकी। ठीक है, सूक्ष्म पीतकी, इनको समपीतकी भी कभी-कभी बोलते हैं। तो ये इसका उदाहरण क्या है? मनुष्य का अंडा। यदि आप ह्यूमन एग देखें तो ह्यूमन एग में पीतक की मात्रा निश्चित रूप से बहुत कम होती है। जैसे ये मैं आपको एक स्लाइड दिखा रहा हूँ, ये स्लाइड अंडोत्सर्ग के समय मानव अंडाणु की, यानी मानव अंडाणु की संरचना यदि आप देखो तो वो इस प्रकार की दिखाई देगी। बाहर कोरोना रेडिएटा की कोशिकाएँ हैं, फिर जोना पेल्यूसिडा, ये किस प्रकार की लेयर्स हैं आपको बताऊंगा। मध्य में कोशिका द्रव्य है और ये उसके चारों तरफ पेरीवाइटेलिन अवकाश है। एक छोटी सी फर्स्ट पोलर बॉडी भी आपको दिखाई दे रही। तो कुल मिला के ये जो मनुष्य का अंडा होता है वो होता है सूक्ष्म पीतकी, माइक्रोलेसिथल। अब दूसरा प्रकार है मध्य पीतकी, मीजोलेसिथल, यानी इन इन अंडों में पीतक की मात्रा मध्यम होती है, ना तो बहुत कम होती है ना बहुत ज़्यादा होती है, मध्यम मात्रा होती है। जैसे पेट्रोमाइजन, डिप्नोई में एम्फीबिया वर्ग के प्राणी हैं, इन सब के जो अंडे होते हैं वो मध्य पीतकी होते हैं। ठीक है, जैसे अब आप इसमें देखो डायग्राम में, तो ये फ्रॉक बी में जो है ये फ्रॉक का अंडा है, है ना, ये मध्य पीती पीतक की अंडा कहलाता है, फ्रॉक का अंडा। इसमें पीतक की मात्रा मध्यम पाई जाती है। और तीसरा प्रकार है अतिपीतकी, मैक्रोलेसिथल और मेगालेसिथल या फिर पॉलीलेसिथल भी बोलते हैं। इन अंडों में पीतक की जो मात्रा होती है बहुत अधिक होती है। उदाहरण के लिए एवीज के अंडे, पक्षियों के अंडे, रेप्टिलिया के जो अंडे होते हैं उनमें भी पीतक की मात्रा ज़्यादा होती है। और इसके अलावा इंसेक्टा वर्ग के जो प्राणी होते हैं उनमें भी पीतक की मात्रा बहुत अधिक होती है। जो मैं आपको डायग्राम दिखा रहा हूँ, ये दो एग आप देख रहे हो अपनी स्क्रीन पर, ये एग है सी में आप देख रहे हो, ये मुर्गी का अंडा है, तो इसमें पीतक की मात्रा बहुत अधिक देखने को मिलती है। ठीक है, इसके अलावा जो इंसेक्ट का अंडा है, इंसेक्ट के अंडे आकार में भले ही छोटे होते हैं लेकिन उनमें मैक्सिमम मात्रा में योक उपस्थित होता है, सर्वाधिक मात्रा में योक ही उपस्थित होता है, बाकी अवयव बहुत कम होते हैं। तो इस प्रकार से पीतक की मात्रा के आधार पर तीन प्रकार के अंडे हमें देखने को मिलते हैं, सूक्ष्म पीतकी, मध्य पीतकी और अतिपीतकी, यानी कि माइक्रोलेसिथल, मीजोलेसिथल और पॉलीलेसिथल या मैक्रोलेसिथल या इसको मेगालेसिथल भी बोल सकते हैं। तो ये अंडों का प्रकार निर्धारित कर निर्धारित करने का एक आयाम हुआ। अब इसके अलावा फिर आगे वितरण के आधार पर किस प्रकार से अंडे वितरण के आधार पर डिस्ट्रीब्यूशन उनका होता है, उनके प्रकार निर्धारित होते हैं, ये आपको अगले लेक्चर में बताएंगे। Thank you.